अच्छिए पूर्ट एप पूर्ट एप पूर्ट एप पूर्ट एप यह पूर्ट एप लूप एप एप ए लो बोस्ट ये इतना असान नहीं है हम बहुत करीब हैं आपको एंट्री मारनी होगी पीड बोस्ट कर दो सर किशावर सर वो हमें यहां से जाने निदेगा तो क्या करें सर यहां से निकलने का ये की राचता है कौन से राचता मैं सिर्फ तीन तक गेन होगा अभान थीकहे तुम उस रास्टे से भागा यह बोस सात में जाएंगे किशोर बॉस तुम्हारा एक सुनहरा भाविश्य है तुमने अभी तक अपने गन तक नहीं चलाई गन तो मिरे पास है भी नहीं है आप बिल्कुल सही कह रहे हैं बॉस लेकिन बॉस मैं आपके लिए अपनी जान भी दे सकता हूं किशोर ये वक्त एमोशनल होने कर नहीं है सर ठीक है वन टू ट्री फोर फाइव सिक्स एक प्रीज वेट बॉस बॉस रेडी एक दो तीन पॉस आप वहाँ क्यों खड़े इस रास्ते से बागिये ना ओवा किशोर तुम मामी तक प्लान सबज नहीं पाए और नहीं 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 दोन कम दोन कम प्लीज दोन कम बचाओ बचाओ है प्लीज है प्लीज बगवार बचाओ मुझे अर्ट है इन्हें मेरी सेफटी की आप लोग यहीं सोच रहे हैं कि इन मामुली से फूलों के लिए मैं इनका गुलाम बना हुआ हूँ पर मैं आपको बता दू कि सुगंद को महसूस करना इनका जुनून है इनके घर में लैब है मेरा मतलब परफ्यूम लैब परफ्यूम बनाने में मेरे बॉस पूरे यूरोप में फेमस हैं बूची ग्लूम, रोबो बकानो, सैल्विन क्लीन जैसे बहतरीन ब्रैंड्स को मेरे बॉस ने ही बनाया है मुझे एक केले के ज़रू रहता है सॉरी बॉस जो आखरी बचा था वो तो मैंने खा लिया शाहिद किचन में है कोई चांस नहीं है बॉस पूरे घर में तो गया लैब में भी एक भी केला नहीं बचा बॉस का ये टैलेंट मेरे लिए मुसीबत बन गया है इनकी सुमने की शक्ती भालू से भी तेज है वेरी पावर्फुल नोज उस डस्ट बिन से कुछ भू आ रही इसमें सड़े हुए के लिए है बॉस क्या हुआ बॉस एक चीज तो भूली गया क्या चीज वो मास्क देना अब इटा हूँ आपने मुझे पहले क्यों नहीं बता है बॉस बॉस का ये स्पेशल टैलेंट कभी कभी बहुत बड़ी प्रोब्लम खड़ी कर देता है ये खुश्बू के प्रेमी है और हमेशा गंडी बद्बू से दूर भागते है बॉस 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 क्या हुआ बॉस क्या हुआ आसपास कुछे मचली पका रहा है बॉस या कई किलोटर तक इंसान तो क्या घर भी नहीं है शायद ये बद्बू किसी दूसरे शहर सारी है अब आप दूसरे शहर की बद्बू मी सुंगने लगए बॉस मैं कुछ लेकर आता हूँ मेरे बॉस की एक और खासियत है इन्हें सब कुछ वेल मैनेज चाहिए घर में फरनीचर से लेकर तकिया तक सब कुछ सेट होना चाहिए उनकी अपनी अपनी जगहे पर खाने पीने के मामले में भी इन्हें सफाई बहुत पसंद है अगर प्लेट में जड़ा से भी गंदगी हो तो खाना इनके गले से उतरता नहीं है इसलिए मेरे बॉस हमेशा डिस्पोजिबल प्लेट और कपका इस्तेमाल करते है इनकी लाइफ में हर चीज यूज एंड थो है वैसे तो मेरे बॉस एक नंबर के संकी है पर इनका दिल बहुत अच्छा है बॉस की कहानी से पहले आपको इनके दादा जी के बारे में कुछ जानना पड़ेगा तो चलिए फ्लैश बैक में 1928 में एक अंग्रेज भारत से कुछ मज़दूर बिटिश ले गए ताकि वो वहाँ पर एक बेकार सा पुल बना सके उन्ही में से एक थे मेरे बॉस की दादा जी आते समय उस शिप के कैप्टन की मौत हो गई वैसे वो कैप्टन बहुत ही बर्माश था सारे हिंदुस्तानियों ने अंग्रेजों को जहाज से नीचे फेक दिया और फिर वो जहाज इंग्लेंड जाने के बजाए सीधे पहुच गया पॉर्चिगल और उन लोगों ने उस जहाज को रिश्वत के तोर पे दी दिया वहाँ की लोकल गवर्मेंट को और उसके बदले उन हिंदुस्तानियों को उपहार के तोर पर एक जमीन दी गई जिसका नाम था कैसेंडरा उनके दादा जी वहाँ पर आराम से जिंदगी गुजारने लगे जहाँ स्मार्ट फोन तो नहीं थे लेकिन जिंदगी स्मार्ट थी उन्होंने वहाँ बड़े पैमाने पर उत्पादन शुरू किया अपने सारे रिष्टेदारों को उन्होंने कैसेंडरा में बुला लिया और धीरे धीरे वहाँ की आबादी भी बढ़ने लगी जहाँ पहले आबादी 752 वो बढ़कर अब 36,000 तक पहुँच गई थी और धीरे धीरे वहाँ पर एक छोटा सा हिंदुस्तान बस गया और वो लोग बाचीत में पुरानी हिंदी भाषा का प्रयोग करते थे जैसे की breakfast को अलपहार, good afternoon को शुब मध्यवेला और good morning बन गया शुब दिन मैं यहाँ पर पिछले दो सालों से रह रहा हूँ लेकिन इनकी भाषा मेरे पल्ले तो बिलकुल नहीं पढ़ती फिर भी मैं इस भाषा को समझने की पूरी कोशिश करता हूँ मेरे बॉस की पूरी कहानी अलग हुई होती अगर उनके दादा जी उस जहाज में नहीं होते तो फिर क्या होता? सर मैंने तो अब डिसाइड कर ही लिया है मैं अब शादी करूँगा तो किसी पॉर्चगुल लड़की से ही करूँगा क्या है कि इंडियन लड़किया थोड़ी सी बिवकूफ होती हैं सर? क्या है कि पिछले दो साल से मैं यहाँ पर हूँ और यहाँ के लोगों से घुल मिल गया हूँ इन इस प्लीज और नो टापकॉटर प्लीज गूची ब्लूम इंडियन यह यह पर्फ्यूम मैंने बनाएं इस परफ्यूम से तुम्हारे बारे में बहुत कुछ पता चलता है तुम समझदार हो और क्रीटिव भी हो लेकिन तुम्हारे आसपास के लोग तुम्हारी काबलियत नहीं देख पाते हैं लेकिन वो क्या सोचते हैं तुम उसकी परवा नहीं करती तो हैं उनकी सलाह की ज़रूत नहीं करेक्ट बोल रहा हूं हर से टेंडे मुझे यहां पर लेकर आते हैं और फिर मुझे यहां से बाहर निकाल देते हैं उन्हें क्या लगता है कि मैं पेवाकूफ हूं इन्होंने मेरी जिंदगी नरक बना दी है छिजा से जिजान कुछान क्या पूरू段... मैं बना मैं यु questi एंजा से बदे tavना इनोमं की यहां जिएमार् Olना का निए हूमने क्या भीए लेमी हां झंसे आव मैं, भ। cent कुछान मैं टुई हूमने जए भ। चैन से सोने भी नहीं देते हलो सर हलो किशोर किशोर यहां मैच शिरो होने माला है हेलमट चाहिए सर हाउ स्वीट ऑफ यू सर आपने फोन करके मुझे याद दिलाया मैं कल मैच की हाईलेट देख लूँगा गुड नैट सर कॉंडम चाहिए मेरी समझ में नहीं आ रहा कि मैं क्या कर रहा हूँ क्या मैं उनका पिये हूँ यह कुछ और हूँ इस वक्त उनके पीट में पंच में नहीं मार सकता हूँ यह मेरे पीच्छे क्यों पढ़ रहा है यह मेरी मैं बाद। आरे हो ग्या आपड़ जा सर आपका फोर प्ले हो गया हो तो पावर प्ले कर सकते हैं सब हेल रहा है यह क्या हो रहा है आप मिन्हें हेलमेट की शुरू होगए सर इसे यूस कीजिए वहां दुल घटना घटाएगी सर इन्हें इन नहीं नहीं आती आधे हैं जो मारे लिए परिशाल लगा ओके, Okay, Okay. No, No, No. It was there. So, I really had a good time. Oh, yeah. मैं तमसे पूछने वाली थी. ये टाटू. एक लड़की है, जिससे मैं बहुत प्यार करता था. प्यार. वो तो मैंने बस इसी से किया है hot and emotional I like that you're the best I've ever had क्या हम दोबारा मिलेंगे मैं समझ गई शायद नहीं I think it's best this way ए किशोर एक काम कर उसे घर छोड़ दे बहुत देर हो चुकी मैं जाहूं सर उसे छोड़ने के लिए हाँ जाना यार ठीक है दो दिन के बाद आऊंगा मेरे बॉस के हाथ के टैटू की एक कहानी है छोटी सी कहानी उनकी लाइफ के बिगेस टर्निंग पॉइंट का एक रिजन है उनका फर्स्ट क्रश रोमा ने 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 पूमा सुमा भैया मुझे तो ये बहुत अच्छी लग रही है येस तुम क्या करती हो भूमा भूमा नहीं सुमा चलो जूबी हो करती क्या हो तुम मेडिकल की पढ़ाई कर रही हो नेरो सर्जन बनना ही मेरा सपना है तुम एक सर्जन हो तो अपर क्या तुम मेरे भाई का खयाल नहीं रख पाऊगी मैं मैं कुछ समझी नहीं तुम्हे खाना बनाना आता है क्या उमा तुम्हे एक कप्रे दोने दो आते हैं न उमा नहीं सुमा ना मुझे खाना बनाना आता है और ना ही कप्रे धोना और ना मैंने शादी के बारे में सोचा है हमtechn.. मतलब… तो क्या तूम हमारे सैम का इस्तीम रीड उरी हो शुमा सुमा तूमने भाहा कुछ क्यों नहीं कहा है Freddie तुम बस उन्हीं की तरफ ते, ऐसा करो, उन्हीं के पास जाओ, क्योंकि हमारे बीच सब खतम हो गया, दुबारा में तुम्हारा चेहरा भी नहीं देखोंगी, ऐसा मत करो, सुमा, सुमा, तुम लोग इंसान हो या राक्षस, वो इतनी अच्छी लड़की है, और तुमने उसके साथ पैसा किया, तू चुपो जा, जिस लड़की को खाना बनाना नहीं आता, उसे शादी कौन करेगा, तू चुपकर संगीता, मुझे कोई कुख थोड़ी चाहिए, मुझे तो बस मेर आप जीवन साथ ही चाहिए, तुम्हें का लगता है, औरतें सिर्फ खाना बनाने और सफाई का काम कर सकती है, औरत ही औरत की दुश्मान है, ना कि आपनी, तो क्या, तुम्हें लगता है हमार पस और कोई रास्ता है, क्या तुमने कभी खाना बनाया है, क्या कभी साफ सफा तो मैं खुद करूंगा, मैं खुद करना सीख लूँगा, बहुत हुआ, अब मैं यहाँ एक पल नहीं रुकूंगा, मैं जारा यहां से, भाया, शुविता, तुझे इन राक्षासों के साथ रहने की बिल्गुल जरूरत नहीं है, मैं हूना, तु मेरे साथ हाजा, एई, खाना तो खाले, तो खा, तो यह है, मेरे बॉस की फैमिली, यह है सुर्णा, दा बैट कॉप, यह हर चीजों में टांग अडाती है, यह है संगीता, दा गुट कॉप, प्यार के मामले में बिल्कुल मूफट, लेकिन यह दोनों ही जालिम है, और यह है श्वेता, मेरे ब बॉस की राडली, बॉस के दादा जी की फोटो के बगल में एक फ्रेम है, जो बॉस के पापा का है, सदाशिव जी, वो तब चल बसे जब मेरे बॉस 12 साल के थे, और तब से मेरे बॉस के माँ, पापा, हेड अफ दा फैमिली सिर्फ एक है, उनकी मा, यह थोड़ी सी एमोश सब्सक्राइब में वो कुछ करने की कोशिश कर रहे हैं, और उस दिन बॉस ने अपने ग्रेट टैलेंट को पहचाना और वो पॉफ्यूम बनाने लगे, सुमा, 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 और ये हैं मेरे बॉस का नेक्स्ट टर्निंग पॉइंट हाँ, रुकिये, रुकिये, मैं आपके लिए लेंग्वेज को बदल देता हूँ हलो साइम, तुम मुझे जानते हो, मेरा नाम है इसाबेला, मैं शृती की बेस्ट फ्रेंड हूँ उसने मुझे बता है कि तुम बहुत अच्छे आदमी हो, मुझे लगता है कि हमें कॉफी पीने चलना चाहिए, तुम्हारा क्या ख्याल है, तो चलो इसाबेला, साब तो ये थी मेरे बॉस की कॉफी, समझ गया ना, ज्यादा मत सोचिये, इनका नाम सैम है सैम I love you, oh no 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 no, I like you, I like you, मैं तुम्हें बहुत पसंद करता हूँ और उस रात मेरे बॉस को ये समझ में आ गया कि ये प्यार व्यार सब बक्वास होता है और प्यार की चक्कर में नहीं पढ़ना चाहिए, उस दिन के बाद से मेरे बॉस की हर रात रंगीन होने लगी हाँ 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 ह तुम से मिलके, खुद से मयारा, हाँ तुम मेरे, हो खुद आया ओ, साम सूफिया, हेलो सूफिया हेलो बॉस, अप लड़कियों के इतनी जल्दी कैसे फसा लेते हो मैं कहां फसाता हूँ, यह अपने आप फस जाती है बोल कॉन रहा है, वैसे बॉस मुझे एक बात बताओ, आप इन लड़कियों का ध्यान अपनी तरफ आकर खीचते कैसे हो, मेरा मतलब उनका कैरेक्टर कैसे पता करते हो मुझे लगता है, तुम ध्यान से सुनते नहीं हूँ, मैं उनसे कहता हूँ, कि तुम समझदार हो, क्रेटिव हो, लेकन तुम्हेरा आसपास के लोग तुम्हें आहिमित नहीं देते हैं, पर लोग क्या सूचने तुम्हें परवा नहीं, बास इस तरह यह बातों में हर को भ मैं लोग कर तुम्हें. तरब मेरे यार, तुम्हार मीरा क्या हूँ, अब कह भी दो ना, जानिया वे, तु सास मेरी, तिर भिना मैं क्या रादा, मेरे जीने का तू जरिया, साजे तुम्ही चलते हो, तुम हो तो है मेरी एजबगी, वेखने तुम्हें जो रही, मरते हम लमहा लमहा, तुमसे मेरी हत्ता मंदा, वें तेरे ख्वाहिशे कुछ भी रही, चलता मेरे सब तेरे, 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 कहता हूँ, तुमसे, तुमसे, कोई भी नह त्यारा, नो, नो, दिल से, मेरे यारा, मिल गया तुमसे, मिलके, खुद स्ञेग साइड हाथ नी मेरे हो खुदाया है अपस्दी आ अपसे ही इसा इसे द्रौत्छ मैं प्रहा भी ती स्ञेट सुथे विए ड्रौत बाइचा नब सकगी के लिए धुटे इसे होद एडियर लिएगट अपसे है yeah let's call her she's coming here only definitely yeah see hey Avantika hello I'll just come okay wow she's gorgeous oh really look at her no no she's not fat she has a nice body come on man you can do it go doctor seriously excuse me an innocent indian girl coming your country working here and there and putting red hair and you guys are commenting bloody rocks hey who are you why don't you mind your business just go listen listen shut up if you're abusing abused in Hindi at least I can understand are you leaving or you want me to help you please take your seat please take your seat hey tell me when the order is ready okay hey those guys are talking about you come on you can do it come on go talk to her go talk to her go talk to her what are you thinking you're beautiful you are a very handsome boy what are you doing man give her more come on more come on more come on find me okay hey did you look at him look at him look at him hey we've got her bro did you see that she's his understood yeah go find someone else for yourself life is a game of cards y'all know it's a pale swords sometimes on who you are go go talk to her come on go talk to her hey beautiful should we go for a coffee what do you say just shut your mouth and get lost you don't like coffee tell me just buzz off okay oh okay okay no problem that's why I said she's mine go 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 such a dangerous babe I love you more give me more doc doctor doctor don't you know . Details should control not or how . V tough ma ma may . जबकि मैं जानती हूँ, मैं जल्दी ही मरने वाली हूँ मा मैंने जिन्दगी में बहुत कुछ देखा अब और ज्यादा नहीं देखना चाहती आप उसके बारे में इतना क्यूं सोचती हैं वो नालायक है उसे नहीं पता जिन्दगी में चीज़ों को कैसे संजो कर रखा जाता है मैं जानती हूँ, उसे मेरी बिल्कुल भी गद्र नहीं है आप देख लीजी कमा, एक दिन ज़रूर होगी इसी बात का तो डर है कहीं उसके जानने से पहले मुझे कुछ हो गया और मैं तब उसके लिए बहुत मुश्किल होगी मा, जिस दिन उसे इतना प्यार करने वाले मिल जाएगी जितना मैं उसे करती हूँ मैं चेहन से मर पाऊँगी मुझे उससे बात करनी होगी जल्दी ही करनी होगी किशोर, सरा जल्दी आ, नहीं तो देर हो जाएगी आ रहा हूँ सर ए, जल्दी करना यार, लेट हो रहा है मा, हर संडे हम लौकी क्यों खाते हैं? मेरा मतलब हम कुछ नया बना सकते हैं, मैं बना दूँगा करी, आलू का भरता, मैं शादी से पहले इंडिया में खाना बनाया करता था, मा ऐसी बात नहीं है सदाशिवराव को लौकी बहुत पसंद थी इसलिए हर संडे को खाने में मैं लौकी बनाया करती हूँ, ये परमपरा है पर अब तो वो यहां है नहीं न, क्या मतलब, जब तक सदाशिवराव वास्तों में नहीं मर जाते, ये परमपरा इसी तरह चलते रहेगी, तुम क्या जराईने वहां रख दोगे, धन्या, क्या तुमने लौकी बना ली, ये वास्ता में मरना क्या होता है, हाई मामा, मानी म हाई चलो अंदर जाओ, हलो मैम, चलो अंदर, मैम, मैम सरी आपके लिए आईस्क्रीम लाए थे, क्यों रहे, तो इस भुककड को हर संड़े यहां क्यों लेकर आता है, क्या तुझे नहीं पता, ये फैमिली लंचे, आहां मैम, मैं भी सर से यही कह रहा था, सौरी, मैं चलता सरे सार, तेरे घर पर ही रहता है, और तो हर संड़े ही तुझे नहीं लेकर आता है, आखर तुम दोनों के बीच में चल क्या रहा है, हां? it might be just rumors in other's mind but it creates problem for my parents who's looking for a match for me or in their matrimonial sites so when i say i beg you i mean from my heart please ma'am i beg you please ma'am our english is so good, we didn't come to school bloody psychopath family Kishore, what are you thinking? nothing sir salt, do you want me? your problem is what? i am telling you this okay, you told me salt they don't understand me no, I don't want you sir let's get salad go go i am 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 मुझे अपने साथ कभले कर जाओंगे चल्दी ले जाओंगे हेलो जननी हे अवांतिका आई यू बिजी? नो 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 कम इन कम इन मैं फाइल के बारे में जानना चाहती हूँ अप्रूव हो गई क्या? सिद्धू की फाइल अब तक चेक नहीं हुई है तुम बुरा मत मानना लेकिन शाद अप्रूव भी नहीं होगी तुम अकेली रहती हो तुमें स्मोकिंग की हाबिट है स्टेडी जॉब भी नहीं है यहां तक की बैंक बैलेंस भी नहीं है मैंने बताया था ना मैं अपनी पोयम्स पब्रिश करवाने की कोशिश कर रही हूँ उसके बाद कोई दिक्कत नहीं होगी ट्रस्ट में अगर नहीं हुई तो वो मेरी बहन का बेटा है मेरा उस पर तो हक है ना उससे मुझे कोई कैसे अलग कर सकता है अवन दिका यह इंडिया नहीं है यहां माबाप के मरने के बाद बच्चों की जिम्मेदारी कवर्मेंट की होती है और तुम्हें अप्रूवल लेना ही होगा बहले ही उससे खून का रिष्टा क्यों नहीं हो मैं कुछ नहीं कर सकती अडॉप्ट तो मैं करके रहूंगी तुम्हारी मदद के बिना ही सही बैंक बैलेंस होना चाहिए ना चल्दी हो जाएगा क्या यह तुम हो मेरा फेस्बुक पर चाटिंग की थी मेरा फेस्बुक पर अकाउंट नहीं है यह चैट करने वाला मैं नहीं हूँ यह कोई और होगा मेरी फैमिली से आपने कहा था कि तीन महीने में आपकी शादी होने वाली है फिर मैंने आपको ब्लाशिंग वाला इमोजी हे जा था आपको याद नहीं हो ला दिखा ला दिखा मुझे शादी नहीं करनी लेकिन मैं हानी मून पर जा सकता हूँ तुम चाहो तो यह क्या कह रहे हो जो तुमने सुना कोई बात नहीं बाई दिखो इसको बत्तमिस इतनी अच्छी लड़की थी और इसने ऐसा किया मेरी बॉस की बहने ऐसे मानने वाली नहीं थी कसेंडरा की सारी इंडियन लड़किया उन्होंने बॉस के पास भेज दी उनीज बीस इक्कीस टूटल इक्कीस लड़किया भेजी थी इसके पास सारी सारी लड़कियों को रिजेक्ट कर दिया है इसने हम तुस्से तांग आ चुके हैं पता नहीं तो कम आलेगा पॉल सी टाइप की लड़की चाहिए तुझे जब तक इसकी यह बढ़ बाद कर रहे हैं कैसे निकले अब पैंसे क्यों मारना अब आप यह बात करो इससे इसा क्यों कर रहा है अब मैंने क्या किया सर आ चिंदा मत का चिंदा मत का माजी भी गई उन्होंने गलत के ना हाँ सर 24 लड़किया और एक और थी 25 लड़किया लगता है मेरा स्वेंबर करवा रहे हैं बिलकुल सर आप इतने हैंडसम दिखते हो लड़किया आप पर मरती हैं अब मतलब कि उनका परस्पेक्टिव है और आपके परस्पेक्टिव से इसलिए परस्पेक्टिव सर माची आ रही है मा यह क्या कर रही हूं मा छोड़ो इसे लाओ मुझे दो आप बैठो तूम्हें और क्या कर सकती हूं आप पहले बैठ तू भी बैठ आब जा बैठ ना तूने कहा था कि तुझे बड़ा करना मेरा फर्स था लेकिन तुमेरा ब मुझे हर वक्त तेरी चिंता लगी रहती है तेरी बेहने कब तक रहेंगी मा मेरा यकीन करो मैं अपना ख्याल रख लूँगा तेरे बसका बिलकुल नहीं है मुझे पता है क्योंकि मैं तेरी मा हूं देख हर चीज उम्र के रहते हो जानी चाहिए यहां तक कि वो क्या कहते ह है आज कल तुम्हारी बर्च है तू अभी भी वर्जीन है बिटा मा जान देख हुआ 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 मा जीवन में मन की शांती ही सबसे बढ़का है और तन की शांती का क्या बिना हेजिटेशन के अपनी खुद की मा से इतनी कॉन्फिदेंस से जूट कैसे बोल ले दे हो बॉस इटेक्स गट्स बॉस क्या अपने मेरे निखा एक किशोर क्या हुआ कुछ नहीं माजी वह क्या है कि चीटी ने काट लिया पहुत जोर से प्लेस इस नॉट इंपोर्टन पेर इस इंपोर्टन तु देखना जरा दे किशोर दिखा ना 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 रहने दो ठीकू ए भीवान बहुत बुरा हुआ बेचारा अब क्या करेगा ये देख सैंब ये बस शादी ही नहीं जिन्दगी में इसके बहुत माइने हैं तुम लोगों के साथ में बहुत खुश रहती हूं लेकिन जब अकेले में जाती हूं तो मेरी मेरी आखों से आसू बहने लगते हैं तेरे पापा को याद करके सैंब अकेला पन क्या होता है ये तुझे नहीं पता अकेले रहना भले ही तुझे अच्छा लगता हो लेकिन दीरे दीरे ये अकेले पन में बदल जाता है समझने के कोशिश कर तो क्या करेगा जब मैं मैं चली जाओंगी क्या ये सह पाएगा अगर तु मेरे मरने से पहले शादी नहीं करेगा तो मैं इसी बात के साथ मरूंगी कि तुझे अकेला है मां मां ऐसा मत बोलो मां मां क्या हुआ बोस मेरी मां को मेरी बहुत चिंता है वो जड़ा रह कि कहीं मैं अकेला नहीं रह जाओंगी और इसलिए वो मेरी शादी करना चाहती है जबकि मैं नहीं करना चाहता है करेक्ट बोस हर आदमी जो डॉक्टर बनना चाहता है जरूरी नहीं कि वो पढ़ाई करे मैं मा को खुश देखना चाहता हूँ लेकिन शादी नहीं करना चाहता उन्हें भी समझना चाहिए और जिद नहीं करना ही चाहिए कुछ करना पड़ेगा कुछ लोग हमारी जिन्दगी में अचानक से आ जाते हैं और जब उनके आने का एहसास होता है तो जिन्दगी बदल जाती है नहीं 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 प्लीज मत आना परना मैं खूर चाहूंगी प्लीज नहीं प्लीज डोंट लास्ट टाइम आपको देखना चाहती थी मैं इसलिए आपको यहां बुलाया अब मेरे पाससगे से अलाव़ाद को यहां नहीं आपकोंशार Mic प्लीज प्लीज रचाहसे मेरे म अब सुत एक लेजिए उती च्वत ब्हुत क्लाय प्लीज उती प्लीज मेरे पाससब कोथ यह शारा नहीं है प्लीज जोडॉफ प्लीज मारू क्या शांद शांद शारी आप चाहते हैं कि मैं एक फेमेस आखिटेक्ट बनू इसलिए मुझे वो खोर्स जोईन करवाया लेकिन पहले सैमस्टर में ही मुझे पता चलिया कि मुझे इसमें कोई इंट्रेस्ट नहीं है मैं पास नहीं हो सकती बाबा मेरे लिए तुम हो तुम मरने जा रही थी तुम मेरी जान ऊ देखो तुम्हारी मा का फोन है स्वाइब यह क्या कर रहे है यह तुम इतनी जल्दी हार मान गई क्या है रे कौन है बेटू मैं ये सब ड्रामा इसलिए कर रही थी कि आंके जए कॉलेज छोड़कर ड्रामा कॉलेज जॉइन कर सको और तुने बैंट बजा दी चला है रोके रोके चला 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 थैंक यू आख्टिंग इसको एक्टिंग कोर्स की ज़रूरत नहीं है बॉस अच्छी एक्टर बनेगी पहने से ही एक्टरस है हलो सर इसका ध्यान रखना कहीं फिर से लग कूच जाए चलो चलते हैं सर किशोर हाँ बॉस उस लड़की से एक मस्त आइडिया मिल गया क्या बॉस अब कहीं बैठ कर कॉफी पीते हैं चल चलते हैं ठीक है चलते हैं लेकिन कसाना नहीं जाएंगे मैं यहां की लड़की से नहीं मिलना चाहता कहीं दूर ले चले कहीं दूर बॉस मुझे एक जगा पता है वहां लेकर चलता हूँ लेकिन आपको मेरी मदद करनी होगी बॉस हमें एक लड़की फिक्स करनी पड़ेगी वो मेरी गर्ल्फेंट बनने का नाटक करेगी और मेरी फैमिली को इंप्रेस करेगी मैं वहां के एक वेटरस को जानता हूँ सर बहुत सुंदर है वो फिर तो मेरी फैमिली शादी का मुरत फिक्स करके ही मालेगी मैं वहां महिने में तीन बार जाता हूँ सिर्फ उसे जी भल के निहारने के लिए सर मुझे पुरा कॉन्फिडेंस है आप उसे पता ही लोगे श के गाया बोने के बाद मैं सबके सामने दीवदास बने का ऐसा नाटक करूंगा कि मेरी फैमली दुबारा शादी करने के लिए नहीं कहीं मुझे आपका स्टाइल पसंद आया अगर आप मुझे बूस्ट करेंगे तो मेरा कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा और आज ही मैं उस हरा पिर'll sir कि हाई वाय गाय गॉयान के प्रुट्त कि अजय नहीं से और अटकम को काम पर लग गए वान एस्प्रेसो डिस्पोजबर ग्लास में नो कॉफे शुद आ गेट यू सम्थिंग एल्स हाँ ए किशोर बॉस किशोर मुझे यहां क्यो ला है मुझे कॉफे चाहिए थी यू वाना सिट आपको तो पता है ना यहां कॉफी नहीं मिलती तुम इंडियन हो क्या ए किशोर तुम इंडियन हो तो प्रॉबल्म क्या है इंडियन लड़की फर्स टाइम देखिया क्या तुमारा नाम क्या है अवन्दिकर अवन्दिकर बहwarzती प्यारा नाम है अगर तुम बुरा ना मानो तो क्या में एक प्रस्ताव रख सकता हूं प्रस्ताव प्रमोसर रखो रखो सर, रखो रखो सरसर रखो सर जो मांगोगी वो मिलेगा सिर्फ दो हाथे के लिए मेरी प्रेमिका बनना हो एक्स्क्यूस मी? आ, मुझे गलत मत सम्झो, मैं उस तरह का नहीं हूँ बदा ना किशोर येस मैम, he's a perfect gentleman in fact, he's a cold-blooded virgin हम कहीं और चले, खुल कर बात करते हैं बॉस तो, लेट में गेट इस स्ट्रेट दो हफ्तों के लिए आपकी गोल्फरिंड की आक्टिंग करने पड़ेगी आपकी फैमली को इंप्रेस करना होगा और शादी के दिन ही भाग जाना होगा ये गलत नहीं है गलत नहीं है, सही है मैं घर में भी किसी बाहरवाले को नहीं आने देता, तो फिर अपनी लाइफ में किसी और को कैसे आने दे सकता हूँ इंपॉसिबल नेवर फॉलिन लव आई डोंट फॉलिन लव आई ओनली मेक लव अगर किसी को भूख लगे तो जरूरी नहीं कि वो खाना बना है पर इससे तुम्हें क्या मतलब तो मुझे क्या मिलेगा तुम्हीं बोल दो दो हाफते मतलब चौदा दिन और रोज के दो घंटे सो ट्वेनी एट इन्टो फाइफ थाउजन यूरोज पर आवर वन हंड़ेट फॉटी थाउजन यूरोज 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 क्या कहा एक करोड़ पैंटिस लाख रुपाए सर इतने पैसे मुझे देदो ऑपरशन करवा के मैं लड़की बन जाऊंगा पूरे 15,000 यूरोज दूँगा अगर ठीक लगे तो बता देना नहीं तो किशोर तुम्हें घर छोड़ देगा 30,000 यूरोज मंजूर नहीं तो मैं खुद चली जाऊंगी किशोर की जरूरत नहीं है मुझे 20,000 25,000 ड्रॉप कर दूँ मैं मैं यह कर देती हूं लाओ पता नहीं इंदी कहां रखी है एक अच्छी ख़बर सुनानी है दो साल से मैं एक लड़की को प्यार करता हूं तुन्हें अब तक यह बताया क्यों नहीं अब जरूर इसे बताया होगा तोने की नहीं बताया है क्या भाया आपने मुझे भी नहीं बताया नरा मैं तुझे क्यों बताता ? टू भी तो मेरे खिलाफ थी मैंने इसलिए आज तक नहीं बताया क्योंकि तुमशादी के लिधित करते और हम दोलों को थोड़ा वक चाहिये थे लेकिन अब बता रहा हूं इसका मतलब एज दो साल तक बताया क्यों निए लड़की है या फिर वो किशोरी है रही चुपकाना स्वरना वो बाई वो इंडियन तो है ना बताऊ ना बताऊ ना जुकाना उत्रसी कहा लिए ना उसे कया आपता दे खाना निटी अ उससाफ मैं जाती है कि नी अचिक याभ उआ दे ने निटेख पढ़ना बच्छा ये! वो! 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 अवधिगा! अवधिगा याना! वाइ! याओ! वो! जल्दी आओ, जल्दी आओ! what's up वेलो प्रपोसल क्या बात है आप इसके लिए सच्छ में कॉंट्रैक कर रहे हैं यह रहली यूवड दा रहे हैं okay इस तो यह बात है और प्रेकोर्ट आप यह संबस्यिवर्ण वेट अमिंट Sam कहा था ना आपका नम संबस्यिवर्ण है जब मैं पैदा हुआ, दब सांबा शिवा नाम बहुत चलन में था, अब इसे पड़ो और साइन करो सारी, ओके, सांबा शिवा राउट जी, ओके एक मिनिट, फिर्स्ट मीटिंग में फैमली ने रिजेक्ट कर दिया तो पैसे नहीं देंगे अगर तुम रिजेक्ट होगी, तो बचावा 60% में नहीं दूँगा, अगर ये शर्ट मनजूर है तो बोलो, नहीं तो हमारे ये सौधा कैंसल अगर मैं आपके बताए कपड़े पहनने लगी, तो सबको लगेगा कि मैं ड्रामा कर रही हूँ आपके फामली को कैसे इंप्रेस करना है मुझ पर छोड़ दो, मैं देख लूँगे ठीक, तुमारी मर्जी एक मिनट, शीज कालिंग बाई सांबू हेई इस्क्यूज में आप अंदर नहीं आ सकती आपको बाहर वेट करना पड़ेगा क्या देख रहे हो मढ़ि,... ंव अप disgust आप आप dad you like me no? वेरी मुच अप आप वेरी मुच अगर ये डील सेट नही हो गी तो में इस बार में तहीं है जरूचेंगे सूचना सरूर सूचना आउट हाउस में वेट करना था अंदर क्यों आ गई अच्छी लग रही है यो हमेशा अच्छी लगती हूं मैं इस इस चस्ट मी में बालों को कलर करके सब्सक्राइब अच्छा है ठीक है बढ़ दूगा ड्रेस कैसी है क्या बोलते हो क्लासी ग्रेट इसके भी पैसे आपको देने हैं ओके सर डील कैंसिल हो गई न लेकर क्यों डील हो क्या है क्या हाँ तुम्हें मेरे बारे में कुछ चीज़ जाननी होगी नहीं तो काम बिगड़ जाएगा मुझे रफी सहाब के गाने पसंद है क्रिकेट में सच्चिन से ज्यादा मुझे द्रवड पसंद है तुमसे तुम्हें कभी शादी न करो मुझे बीटल्स भी पसंद है बीटल्स अफकोस आपके जमाने का फेमस बैंड है अच्छा आप पर्फ्यू मनाते है ना फेवरेट फ्रेग्रंस कौन सी है अगर साच कहूं तो चंदन की और एमेजॉन में मिलने वाला वह एक अगर आपसे कोई यह सवाल करें तो बहुत रोमैंटिकली बोलना मेरी फ्रेग्रंस आपको पसंद है समझें इंचलेजन्च हो वो तो मैं हूँ अब आप मेरे बारे में जान दीजिए इसकी कोई जरूरत नहीं है क्यों मेरी फैमली तुम्हारे बारे में कुछ नहीं जानत मां बाकि दहीं दूद ऐम आओ बठा आओ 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 ना मुझ जी मनिट मैं बताती हूँ संपिता जी आप फैनली बिस्टनस का, फैनचल दिपारिट्मेंट देखती है आप संप्टा के था डिष्ट Пटॉर्ण और सिंगी डिष्ट मुंपपरिकी कि famili 주 पितो को ह Васघी सार्ट इंट्रोडक्शन तो अच्छा था पर यह सब कैसे जानती हो तूं सामभशिवराओ जी आज की जनरेशन के पास फेस्बुक नाम की चीज है जिसमें लोगों के बारे में हम सर्च कर सकते हैं बहुत स्मार्ट है ना सच में मुझे नहीं नगा था सैम का ऐसे लड़की मिलेगी अवंतिका यहाओ अवंतिका मा मा क्या नाच्यों मदर आई यू किदिंग मी आप इतनी यंग लग रही हो मुझे लगा आप फैमिली फ्रेंड हैं कोई बात नहीं बिटा कभी कभी लोगों को लगता है कि मैं इसके बड़ी बेहन हूँ आउंटी ऐसा नहीं है बल्कि सैम आपका बड़ा भाई लगता है यह पहली बार गहर आई यह इसे साड़ी तो देनी ही पड़ेगी है ना यह मुझे ऐसे भी अच्छी लगी तो फिर फाल्टो ड्रामा करने की क्या सबत बस भाई से शादी कर ले और कुछ नहीं अच्छा है मैंनी ट्रडिशनल कपड़े नहीं पहने तुम क्या करती हो बिटी आंटी मैं वैसे तो वेट्रिस का काम करती हूं बट आएम पोईट अपनी फर्स बुक पब्लिश करवाने की कोशिश कर रहे हूं कवी ता लिखती है ना इतनी इस डिफ्रेंस के बाद भी दोनों की जोड़ी कित्ती अच्छी लग रही है चलो भाई की पसंद तो सदर गई तुमारे घरवालों को तो पता है ना तुम दोनों के बारे में मैं इसलिए पूछ रही हूं क्योंकि तुम दोनों की बीच उम्र का काफी गैप है मेरे ममी पापा इंडिया में रहते है मैंने लगबग आट नाव सालों से उनसे बात नहीं की तो उन्हें कोई परिशानी तो नहीं होगी ऐसा नहीं है उनके लिए तुम्हें एक परिशानी हूँ इसलिए जब मैं आपकी फैमली को देखती हूँ तो हम आपकर हूँ मुझे एक बात बताओं पहले मुझे एक कन्फूशन था सैंग को लेकर लेकिन ऐसा खाना खा कर लग रहा है कि अब तुम जो इसी से शादी करूंगी तुम यहां कभी भी आ सकती हो बेटा जब भी तुम्हारा दिल करे मुझे शक है क्या ये तुम्हारे लिए सही होगा या नहीं मुझे लगता है इस बारे में इसे बात करनी चाहिए थांक यू आंटी मुझे यहां आकर बहुत अच्छा लगा आप सब लोग बहुत स्वीट हो आप सच अ लवली टाइम सो शादी का मोरत निकलवाने की सोच रहे होंगा है गुड बाइद बई टू आवर टैन मिनिट्स हो गए है तो थर्ड आवर का चार्ज लगेगा क्यों कैसी लगी सबको बहुत अच्छी दो हफ्तों में वो इंडिया जाने वाली है छे महने तक वापस नहीं आएगी तो इसका मतलब समझें तुम दर हो इशानी केने वाले हो साम्वू अरे तुमने ऐसे कपड़े को पाने है क्या हुआ क्या प्रॉब्लम है तुम्हारी चेस बोट वाली शठी मुझे कोई दिक्कत नहीं है तुम अच्छी लग रही हो लेकिन मा तुमसे मिलना चाहती है पता नहीं क्यों क्रिड़ काड़ दो मा क्या बात है आओ तुम लाया है हाई भाईया हाई हाई आंटी दरसी है अजी नमस्कार ये क्यों तुम्हें शादी में कुछ पारंपरिक पहनना होगा ना इससे लिए शादी के लिए ट्रेडिशनल कपड़े है हाई तो तू क्या सूट पहनने वाला है हाँ हाई ये स्लीव्स कितनी रखों मैं यहां तक ओने नी थोड़ा थोड़ी सी लंबी रखे थोड़ी सी लंबी रखे वो एक दर्जी है उसे पता है अरे मैं बताऊंगी ना फरक पड़ता है उससे थोड़ा उपर कीजी बहुत बुरी स्मेल ये कैसी स्मेल है मैंने कुछ नहीं किया घर में है क्या नहीं नहीं कहीं और से आ रही है किशोर तुम ही हो ना अहां सर बॉस के मामा बड़े अजीब दिखाई दे रहे हैं आएम किशोर मैं सैम सर का पीए हूं पीए हो या सीए हो मुझे क्या फरक पड़ता है ये सामान को उठाएगा सर क्या पता सर आपका ये सामान सर मुझे उठाना पड़ेगा ये स्मेल कैसी है मस्त है ना गुलाब की सुगंदय काफी तेज है लोग दूर से ही पहचान जाते हैं इसे मत लगाओ मेरे बॉस की नाख कुत्ते से भी तेज है सुनके देखो ना अच्छी अरे ये बच्बू उससे बढ़ाश नहीं होते हैं ये क्या है कार फ्रेशनेर है इसकी बहुत जरूरत है भी कितनी गंदी बद्बू है छे छे घर के बने इत्र का कोई जवाब नहीं वैसे साइम का धंदा कैसा चल रहा है यहां पर मख्यां तो नहीं मार रहा है आप साइम के धंदे में क्यों घुस रहे हो साइम ने तुझे बताया नहीं नहीं इत्र बनाने में मैं अपने गाओं में वर्ड फेमस हूँ उसके सूंगने की ताकत उसे अपनी मां से मिली है पफ्यूम बनाने में मेरे बौस का जवाब नहीं है हाँ हाँ मेरे सामने तेरा बौस चीनी कम्चाय है पता है तेरे आज के इन बेहूदा पफियूम की वज़े सही हमारा धंदा एकदम ठपड़ चुका है ऐसी क्या खास बात है इन में एक घंटे भी ये माल नहीं ठिकता और डींगें बहुत बड़ी-बड़ी हांगते हैं ये रहा असली पफियूम थोड़ा सा लगाओ तक महगते रहो तुम्हारे बॉस को तो अभी सुम्र में रिटायर्मेंट ले लेनी चाहिए अब शादी करने से कोई फायदा नहीं सुना पुराना होता होता होतना महगा होता है कि अरे मेरे बच्चे कुछ नहीं होगा है अरे बाई सैम अब तेरी उम्र मैदान में खेलने की नहीं बलकि दर्शक बनकर देखने की है यह लड़की कौन है इसका नाम अवंतिका है यह सैम की मंगेतर है तुम तो बहुत खूब सूरत हो शादी करने के लिए यहीं मिला था तुम्हारी कास्ट ब्रॉडकास्ट बाबा आरम के जमाने के आदमी आज भी कास्ट मटके हुए हो तुमने तो अभी जमानी में कदम रखा है यह बताओ क्या सच में तुम्हें इससे प्यार है सर सर आप जो कहना चाते मुझे बताइए बुलिए सर आई विल ट्रांसलेंट आपको इनका इंटर चाहिए समझ गया समझ गया मुझे फाकर है तुम अभी जमीन से जुड़े हो अच्छा इन केंदर पर आपका डिला गया है क्या रहां से कि शोर मुझे भी समझ पहुंची रहोंगे आप घबराइए मत्सर तुम मेरे साच लिए कम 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 कहा लेकर जाली हो आप इसे खुली हवा की ज़र्परत मेंका सभी लेकर आते हूं चलिए मा यहां पर कुछ तो गड़ बढ़ है एक तो जंगल में आग उपर से आस्तीन में सांप कैसी बातें कर रहा है इस गर में सांप कहां से आ गया अपना चेहरा आइने में देखो समझ जाओगे एक बात बताओ अभी वो लड़की तो तीस की भी नहीं है फिर वो सेम से शादी क्यों कर रही है लगता है माल देखकर फिसल गई ए बखवास बंकर वो ऐसी वैसी लड़की नहीं है यह क्या जाकर जल्दी तयार हो जा बहुत काम पड़े हैं स्वार्णा बच्चे कहां है बज़ा आएगा इस गर में आज हमारे घर में सुन्दर अविसर का स्वागत करे उच सब करे खुशियां सब करे कल्यानम कल्यानम रोपाय कोई विना कल्यानम शुब हो पोचे हर कोई का भैशु विवा मुहूरत दिल कभो देखो पल वो आगया स्वर्ग में जो बनी जन्वो की जोडी मुने मानी आजी है जो यही अभी सांबू आपकी फैमिली मुझसे काफी इमोशनली अटाच हो रहे है इसकी क्या दूहरत था है इतना खर्चा क्यों कर रही हो है मा मा शिर्फ शादी तो है तरफ शादी यह तेरी शादी है अवांतिकं यह सारे कपड़े तुम्हें वजे वाप्रिस करने होगा जो तुमने पहने हैं वह या रखना है यह यह बख्वास आइकन मुझे चाहिए भी ने बैंग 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 शुरुवान तो काफी स्टाइलिश ह यह स्टाइलिश था अगर यह स्टाइलिश था तो फिर बख्वास किसे कहते हैं मैंना आपको कोई देखा है ओ ओ ओ ओ कहुं दिखा है इस काउंटर का मैंने पूरे 17 साल इंतजार किया है 17 लॉंग गियर्स बहुत अच्छी अच्छी लगे है अवांतिका तो आपको ने यह पता कुंग्राचुलेशन्स तुम्हारी फाइल का अप्रूवल ने ने इसके बारे में हम बात में कभी बात करेंगे है और रुट जाले जाए तो इसकी सहली होना बिटा इसके शादी में जरूरा आना मैं मुझे इतने हैबी डिजाइन्स पसंद नहीं है मुझे ऐसा कुछ सिंपल दिलबा दीजिये न अरे मुझे ये नेकलिस नहीं चाहिए सैम के दादा जी ने ये नेकलिस अपनी पत्नी को दिया था और उनने मुझे री गैनुसार अब ये तुम्हारा होना चाहिए दूर से आए महमानों में शंका है हर दम मुस्तान है पक्वान है महमान वाजी की है मस्दूफिया अरे मन लग दिली सजा और से राजी सब को लाने का भाहना है ने भेरे बगत ने बोले ना सब कोई खुश है यहां फिर भी कुछ है अधोरा है यह मन मेरा जाने क्यों हो रहा है माई से जरा हाँ यह पैक कर दीजे यह आपके मा के लिए है हाँ आजा यह आपके लिए है यह तो बहुत सुन्दर है मैं शादी में यही पहनूगी अरे वाँ बहुत खुशूरत लग रही है यहाँ चलो आखिर वो शादी के लिए मान गया है बहुत अच्छे बात अब ठंडक हुई है किशोर बॉस हमारे प्लान के अनुसारी सब कुछ हो रहा है ना सब वैसा ही हो रहा है बॉस आसमान थोड़ा जाता ही नीला लग रहा है उस डिलिवरी वाले का क्या हूँ अउन टाइम है कोई रुकावट तो नहीं नहीं कोई रुकावट नहीं बॉस इस लुक में आप आज बहुत ही अच्छे लग रहे हैं बॉस ये तु रख मुझा ने चाहिए ओंगंगंगंगंपते नमा बेटा ये चश्मावगार दो ये हमारी प्रथामे नहीं है बेटा ओम भूर भूवस्वा मेरे साथ मंत्र दोहरा मंत्र ठीक है आप चालो रखिए कि का अच्छ चां आख होंutos धाफ के सहाथ है अच्छ चांने मत्यदी तरे द्श्मावज आख मेंगंगई कुल ऑना इडिक आरे। क्मिल्स नहीं तक पुंश है क्या हुआ है यहां आख थी अध्यू पाद में फोन करती क्या हुआ क्या बात है संगीत अदिती यह बोले तू भाया को देखो यकीन नहीं हो रहा ना कि भाया की शादी हो रही है आज कितने अच्छे लग रहे है ना सही कहा तुमने कहें मेरी नज़र लग चाहिए अच्छा लग रहा है ए हमने इसकी फेस्बूक पे प्रोफाइल ब कि कुछत बाइ में लौकत है इसे वह रहा एक के अच्छे पोट आई है को याओ अच्छे फोटों है मोट रूले युद्सीव मेरी कि मेरी चुट्सीख जिसनु नहीं हैं है ऩARRल गराती earn रहे है्माट कि मेरे अच्छ में महरी आखेतर आम्यू तुम मेरे साथ ऐसा कैसी कर सकती है, मैं तुम से इशाध रखा रखा रही है इतनी तेर क्यों करती है आने में, कब से तुम्हारा इंतिजार कर रहे हैं यहांपर? सारी सर, लूज मोशन्स सब कुछ याद है ना? बिल्कुल सर साम शिव राएं बबर मेरो के लिए मैं हू, साम शिव राएं सार आप के लिए कुरियर आया है, देखें सार चल तो निकलने यहां से, बॉस इस वक्त आया है मतलब कुछ अर्जेंट ही होगा मुझे तो जल्दी पता नहीं किसने भेजा है बॉस चलिए ज़रा खोल कर देखते हैं बॉस किसका है बॉस अवन्तिका अवन्तिका शादी से पहले लॉव लेटर वाट रोमैंटिक थॉट्ट सर बॉस मैं बहुत एक्साइटेट हो रहा हूं सर अगर लॉव लेटर है तो सब मैं तुम से शादी नहीं कर सकती शादी नहीं कर सकती मेरा उद्देश सामने तुम्हारे इंसेर्ट करना था ने यह भी लिखा है सर वो मेरी किसमत पर असरी कैसा जटका है सर डिम्प्रेशन ने आकर तुम मर जाओ यही आशा करती हूँ क्यार कौण भास लिखा करेगा बहुत्युकों का पहाँ तूट पड़ा है मेरे तुम से प्यार किया प्यार करना कोई गुना है क्या मेरा प्यार से भरोसा उट गया आपने कोई गुना नहीं किया प्रोसा नहीं कर सकता कभी मत करना बॉस मैं आपेशा कहता था शादी नहीं करूगा शादी नहीं करूगा इस लाइन को बहुत जार जोर से बोलिये फिर यकीन करना थोड़ा मुश्किल है वैसे कहानी फिल्मी होने वाली थी पर यहां गड़बड की गंध तो जरूर है बस करिये बॉस यहां सब चाहते कि मैं खूल के आजूर हूं मुझे प्रेम के जाल में में मेरे बॉस को प्रेम के जाल में फसाया आवन थी कहाने एक बगवार ये कि देखने से पहले में मर प्रेम कोई मतलब नहीं है जिन्ने की में बरबार ये तुने क्या किया श्यता तुर्या थोड़ा है अबंधिका पटाल रहा है तुझ तुझ नहीं क्या किया और आप सम्मुझे क्यों मार रही हो हमने पेस्बूक पर तरी कर तो ने क्टी में मैंडम ने बॉस को आरे बन की जिए प्लिस गोहेड मैदम लेट में जो एक वार्ने सब आप नहीं है मां मां मा, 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 क्या हूँ, जो दॉक्टर को गराज़ दिकरो, मा, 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 यह सब तुम्हारी मजे से हुआ है, तुम्हारी मजे से, चुम्हारी मजे से, हूऌते हैं, मैं मिल हुआ के रहते एक, उन्हें गहरा सद्मा लगा है कॉमा में जाते-जाते बची है पर इस सद्मे की वज़े से उन्हें साइको समयर्टिक अटाक आया है यह कैसे बीमारी है यह थोड़ी सी सीरियस है क्या हम भी सते हैं हाँ चलो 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 मा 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 अगजदे सुआ अगजदे सुआ अगजदे सुआ कि यह सब तो महरी मुझे से हुआ है अगर मां को जिन्दा देखना चाहते हो तो अवंदिका को लिकराओ मुझे कुछ नहीं पता आसमान से पातार से कहीं से भी डून करना उसे लेकिन लेकर आओ मचे मां को सही सलामत देखना है और कुछ नहीं जाओ और उसे लेकर आओ उसे बिनाले मताना हाई अरजिंटली क्यों बुलाया और तुम्हारी शादी कैसे रही मां हॉस्पिटल में है ओनो इशी होके मुझे तुम्हारी है चाहिए हाँ बोलो क्या करना है वो बार बार तुम्हारा ही नाम ले रही है मेरे पास एक नया प्लान है हम इस प्लान का दूसरा एरिमेंट ब मैं यह सब मा की भलाए के लिए कर रहा हूं अब मुझसे यह सब नहीं होगा अवंतिका अवंतिका बात सुनो अरी सुनो तो ओ यह धोती भी अरे मैं तुम्हें पैसे दूंगा तुम्हें प्रॉब्लम क्या है क्या तुम्हें डर है कि कहीं तुम्हें मुझसे प्यार नहों िसबात का डर्ड तुम्हें है मुझे नहीं एस उम्रो में ये बातें शोभानि देती अच्छा वैसे भी तुम मेरे टाइप की होguy नहीं सच में में तुम्हेरे टाइप की नहीं हूं बोलो बोलो मुझे वह लड़के पने और मैं हरे भरी म ain'm i n a laoy तो जाओ, अपने लिए कोई हरी-भरी धून लो, जाओ टाक्सी अवंतिका, सुनो तो मैं तुम्हे जादा पैसा दूँगा अब आप समझ गाए, मैं अवी ता कुबारा क्यों, इसलिए हाई हे अवंतिका, कम कम कम, कुम्राचिलेशन्स सॉरी, मैं तुम्हारी शादी में नहीं आ पाई, बेठो न, ये क्या, तुम्हारी शादी के अंगूटी का है वो शादी कैंसल हो गई कैंसल हो गई मैंने सुचा था, शादी के बाद तुम्हारी एडॉप्शन फाइल आफसानी से अप्रूव हो जाएगी इसलिए inspection officer से तुम्हारी appointment भी fix कर दी है तुमने ऐसा क्यों किया वन देखा पर problem क्या है मुझे bank balance दिखाने को कहा था ना कल ही मेरे account में 25,000 euros credit हुए है मेरे पास अब total 37,000 euros है इतना तो काफी होना चाहिए ना नहीं इतना काफी नहीं है ना तो तुम्हारी शादी हुई है ना जॉब गारंटी है कम से कम 75,000 euros की जरुवत होगी मुझे पहले inspection officer से appointment कैंसल करनी होगी नो, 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 you got me all wrong कैंसल मतलब पूरी तरह कैंसल नहीं हुई मतलब? अच्छली शादी के दिन ही सैम की मॉम को अटैक आ गया था वो अभी हॉस्पिटल में है वो लोग तो चाहते थे कि शादी हो जाए पर मैंने कहा कि उनकी आशिरवात के बिना मैं शादी नहीं करूँगी इसलिए मैंने सूचा क्यों ना मा के ठीक हो जाने के बाद शादी कर ले इन फैक्ट मैं और रड़ी सैम के घर में शिप्ट हो चुकी हूँ प्रैक्टिकली मैं शादी शुदा हूँ आप ये बात इंस्पेक्शन ओफिसर को बता सकती है असल बात तो यही है शो ना? आपसलूटली ठीक है मैं बात आगे बढ़ा दीओ ये मैं तुम्हारे लिए नहीं करे आंटी के लिए करे बदाओ तुम्हारा नाया प्लान क्या है और कांट्राक्ट चाहिए शुक्रिया तुम देवी हो मैंने तुमसे जो पैसे बढ़ाने की बात की थी न पर मैं तुम्हें पहले जोतने ही पैसे दोंगा चलेगा न यू आर अनबिलीवबर तुम्हारी मैं हास्पिटल में है और तुम यहां बारगेनिंग कर रहे हूँ आव किन यू बी ऑसले तुम्हारा थे ठीक है, मेरी किस्मत मेरा साथ दे रही है, अब मैं तुम्हें प्लान समझाता हूँ, उनसे कहना है कि तुमने मुझे माफ कर दिया है और तुम मुझे एक आखरी चांस दे रही हो, उसके बाद मार कुछी दिनों में डिस्चार्ज हो जाएंगी, एक बार वो ठीक हो जाएं, फिर तुम्हें घर के, सारे मेंबर्स के दिल में एक एक करके, तुमारे लिए नफरत पैदा करनी होगी, तुम्हें उनकी जिंदगी नर्ग से भी पत्तर बनानी होगी, उन्हें ये कहने पर मजबूर करना होगा, कि सैम अगर तुम्हें अवंतिका चाहिए, तो तुम्हें मेरे पास ना एक बड़ी आइडिया है इस बार हम तुम्हारा घर छोड़ कर कहीं और रहेंगे एक्स्ट्रा बेडरूम ले लेंगे और हां रेंट मैं नहीं दूंगे पर क्यों हमारा अलग रहने का आइडिया इन्हें पसंद नहीं आएगा इन्हें अनकॉंफटबल फील क्यों इसा नहीं हो सकता अपने घर में बारी लोंको आना पसंद नहीं करता सिवाए उनके जो भूबतीक वापस नोगरा जेविए मेरे पास नहीं रहती तुम्हारा ये साथ रहने का ऐडिया पिल्कुल पक्वास है constitution सांबू विट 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 ऐइव हुम अआँठी रहे मां अवन्तिका को पसंद करने लगी है मुझे नहीं पता अवन्तिका को घर लाना ठीक रहेगा या नहीं रहेगा धीरे धीरे कहीं मैं इस दलतल में धस्ता तो नहीं चाहरा हूँ हूँ मुझे अब कुछ पीने की जरूत है अब आपने काम की बात की है सर वैसे भी पीने के लिए वजय की जरूरत नहीं होती लेकिन दो-चार पैक से आपका दिमाग हल्का नहीं होने वाला फिर सीट बेल्ट लगाईए अब मिलेंगे हम लैला से मेरे पिछवाड़े आग लगी है और तू मुझे यहां लेकर आगे अरे बॉस एक बार तो आईए ना आपकी आग बुझ जाएगी देखिये देखिए सरा तू जा और जाकर उनकी साथ भरत तर्ट्यम कर आप यहां पर बैठीए बैठ जाएगे तू का जा रहा है बस एक मिनट में मैं अभी आता हूँ आप बैठे रहें हाँ हाई हलो साम किछ और यह सैम का बरताओक बदलते हैं का अवंतिका होस्पिटल आई थी भाया उसे लेकर आए थी मा को होश आ गया है उन्होंने उससे बात भी की क्या क्या बात है सुनकर चैन मिला यह तो बहुत अची ख़बर है वैसे सैम अवंतिका को वापस ले आए यह तो ठीक है पर यह बात बनी कैसे यह जान नहीं पता उसने साइम को माफ किया भी या नहीं अब जिसने उसे धोखा दिया अगर उसने उसे माफ कर दिया तो कुछ भी हो सकता है दाल में कुछ तो काला है कहीं पूरी दाल ही तो काली नहीं इस वक्त दीदी का फोन हालो मैडम है किशुर काओं तुम लोग से बात कराओं मेरी मैं उन्हें लेकर आता हो ना नहीं बस इतना बताओ तुम दो अभी का आओ ठीके लोकेशन भीजता हूं हाँ जल्दी करो हाँ भी भीज़रों जल्दी करो भीज दिया ओके लेडीज और शक शिट लोकेशन सर दीदी का फोन आया था उसने मुझे भी कॉल किया था पर मैंने कट कर दिया पर मैंने उठा लिया सर और गलती से मैंने यहां की लोकेशन उनको बेज दी सर क्या एक नंबर का गड़ा हूं सर आप देनी हैं माफ कर दीजिए हमें जाने दीजिए यह जो आला मुखी अपन सर ना दीदी आप मैंने तो देखा है मैं आपको कॉल करने ही वाला था चलिए रेस्टरों बैटकर बात करते हैं इस रेस्टरों का खाना बहुत लजीज है अरे तुम आ यहां यहां पर है रेस्टरों नीचा चलो चोर पकड़ा गया ज्यादा मासूम बनने की जरुवत नह है चला जाओ चलो भी अरे बाप रहे यह लोग यहां प्रेक के लिए नहीं लेक के लिए आये हैं चिचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचच तो मैं क्या बॉस, बॉस प्लीज यू टेक ओवर, डेधी, यह सब प्यार की वज़े से हुआ है, यह लड़की जो डांस कर रही है, कि जो और इससे प्यार करता है, कौन सी, काॉन है वो लड़की, कौन सी लड़की, तौम चाहर तो यह भी बता दीजे, वो अली, वो अली, उ समझ में नियारा नहीं जा रही ह幹, बेटिफुल बेटिफुल कहो है यह सार What's that smell? इत्र, गुलाब काई तर I really like it You like it? ही, ही, show me that Oh, wow What is the smell? Sorry, साथे यह अप्लाब, I supply No, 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 show it to me No, I want it सच सच बताओ, अवंतिकार ने तुम्हें माफ किया, वो शादिक लेत यार है, पता नहीं सोड़ना, मैंने उससे पूचा नहीं, मैं बस मा के घराने के इंतजार कर रहा हूं मा, मा को खर ले जाओ, चलिए मा, समझ के समझ से, तुमने हमारी बहुत मदद की है, हमें बड़े खुशी है कि तुमने सैम को एक और मौका दिया, कोई बात नहीं, मेरी जब भी जरूत पड़ेगी, मैं आर जामगी, इतना ओर एक्टिंग करने के जरूत नहीं, मेरी मा की हे स्वर्णा, मुझे इस सैम पर भरोसा नहीं है, सैम को एक और चांस देने से पहले, मुझे इस पर 24-7 नजार रखनी होगी, तो कल से मैं इसके घर में शिफ्ट हो रही हूँ, चलेगा ना तो कि अधि बखवाड़, तौम तोरह यसा बघवास आइडिय को मान कैसे काई, शादी से पहहले एक साथ रहना, हमारी संस्क्रिती नहीं है, छुँँँचिचीचीचीचीचीचीचू, च्छुँट सबmetro, इसSi保 झाफ एक सारी फोटो менее-धीथा, उन पर एकिन, मार तोरो स तुम्हें मैं बाद में देखोंगा अवंधिका यहां आ चुकी है उन दोनों को कुछ वक्तके ले लेकिन आपकी बात समझ में नहीं आई मैडम बेवकूफ इसका मतलब क्या कहते हैं उसे प्राइवसी चाहिए उन्हें प्राइवसी मैं आउट हाउस में शिफ्ट हो जाओंगा फुल प्राइवसी मिलेगी क्या अब बख्वास कर रहा है प्राइवसी किशोर यहीं रहेगा और सुर्ण अपना समान उड़ा और सारा का सारा अंदर रख मुझे सिक्यरिटी चाहिए किशोर आंसे हमारे साथ रहेगा बच्चों के कामरों में ठीक है मैं बहुत जादा प्यार करता हूं उनके बगर में रह प्वुआ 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 रहे प्वुआ के वाध से रहे रहे हैं भाग प्वुआ को अवा यह लंग साम, तुम्हें पता है वो सिविक किती महेंगी थी, तुम्हें उसे जूपेगा, उसके पैसे बिगेना पड़ेगा तुम्हें, अपना मूप बंद रखो, इसलिए मैं लोगों से इतनी रफरत करता हूँ, ये जगे कोई बार नहीं है, उत्रो, उत्रो, अब यहां के नियम यहां का एक भी समान इधर से उधर नहीं होना चाहिए, यहां पर धूम्रपान, मद्यपान, ऐसा कोई भी पान, करने की अनुमती नहीं है, मेरी नाकुत्ते से भी तेज है, मैं कुछ भी सूंग सकता हूँ, तुम यहां परफ्यूम भी मेरी अनुमती बेना नहीं लगा सकत चिल सम्भू सर नेक्स टाइम बाहर जाके स्मोक कर लोंगी वैसे भी मैं पर्फियम डियोडरन यूज नहीं करती जूट जूट बोल रही हूँ तुम्हारे पास से तो खुश्बू आ रही है ये मेरी नाच्रिल फ्रेग्रिंस है नामुम्किन तो ठीक है मत मानो वैसे भी तुम्हें इस चीज़ों दे अतना लदाव को ले हटो वियोडो ये मेरी OCD है इसके बारे में तुम्हें समझाने की मुझे कोई ज़रूत नहीं है क्या? सैम्भू जी यूनौ ये रिली फानी राइट अच्छली तुम आके लिए रहने ही लायक हो कोई तुम्हारे साथ रह भी नहीं सकता ये सब कहने वाली तुम कौन होती हो तुम्हारे परिवार ने तुम छोड़ दिया और तुम यहां मेरे सीरे पर बैठ कर मूंग दल रही हो अवां तुम आका अवां तुम आका अवां तुम आका मैं यहां कल रात के लिए तुमसे माफी मांगने आया हूँ मेरा वो मतलब नहीं था तो फिर बोलो क्या सॉरी इसके पच्चात आप के लिए क्या मैं तुम्हें डिनर बर ले जा सकता हूँ जहां सिर्फ हम दोनों जहां शेफ सिर्फ तुमारी वसंद का खाना बनाए देखती हूँ मेरा क्या मूट बनता है इसके पैसे दे देना मुझे लगा था हम किसी महंगे रेस्टरांट जाने वाले हैं पर मुझे तो पता ही नहीं था कि सैम मक्खी चूस है अवंतिका यह पहली बार है जो मैं किसी के लिए खाना बना रहा हूं इसी खा तो मुझे डर है आजाओ गर्मा गरम और लजीज खाना रडिये इसे गरम खाओ तो ही अच्छा लगता है अगर बुरा लगे तो मुझे माफ कर देना क्यों न हम सोफे पर आराम से बैठ कर टीवी देखते हुए खाएं हम पहले यहां खा लेते हैं फिर सोफे पर बैठ कर टीवी देखेंगे यह अच्छा ओप्शन रहेगा नहीं ओके मिस्टर ओसीदी सर अच्छे बच्चों की तरह हम यहीं पर बैठ कर खाते हैं ठीक है? चेर्स येलो ब्रेड तेंक यू सुनो अवंति का मैं तुहारे बारे में जादा जानता नहीं कुछ अपने बारे में बताओ ना मैरम आराम से मैं हैदरबाद में पैदा हुई थी जब मैं साथ साल की थी तो अपने मामा पापा दीदी के साथ यहां शिफ्ट हो गई उसके एक साल बाद अमायरा का जनम हुआ मतलब तुम घर में मंजली बैन हो अनन्या दीदी देट साल पहले गार आक्सिडेंट में उनकी और उनके हस्बेन की मौत हो गई भगवान, I'm sorry It's okay मुझे प्यार हो गया घरवालों को वो पसंद नहीं था उन्होंने समझाया की उसके साथ मेरी लाइफ स्पॉयल हो जाएगी यही के वो लड़का मेरे लिए बिल्कुल अच्छा नहीं है सेकंड येर में मैं Amit के साथ लिजबन भाग गई इससे मेरी पेरेंट्स को बहुत दुख हुआ और वो अमायरा के साथ इंडिया चले गए उन्हें फिर कभी मुझ से बात नहीं की उन्हें ये भी नहीं पता कि मैं जिन्दा हूँ या नहीं पर कभी अमायरा से बात होती है अमित के बारे में उनकी राय सही थी तो मैंने लगता कि तुम्हें अपने मुमी पापा के पास वापस जाना चाहिए मैं अमित के साथ उनकी मर्जी के बिना भागी थी अब वापस नहीं जा सकते अब फैसला करने का हग मुझ ही नहीं उन्हें है होपफुली, समड़ी, आई मिस दें अमाएरा है हलो हलो हमाएरा हलो मियो का मोबाईल है यहां इसका नेटवर्क प्रप्रॉब्लम है तो मेरा फोन यूज कर लो हूँ शॉर हाँ यह किसका नमबर है? यह मेरे रूमेट का नमबर है. इसे भी सेब कर लो. एमरजंसी में इस पर कॉल कर सकती हो. रूमेट? बताया था ना? शांब शिवर राओ के बारे में? जिसके साथ मैं टेंफररी रूम शेयर कर रही हूँ. अब बता ना उसके बारे में हां हां वही होट ओल मैन वो तेरे साथ है क्या बोलना तो बात क्यू नहीं कर रहे है तेरे पास में पैठाये क्या हां यही है मैं बात में बात करते हूं I love you, bye बात में बात करते हूं Okay, bye Hot old man पॉर्ण। मैं तिशु लेकर आदी और इसे साफ कर देती हूं। चिल अवंतिका, वेरी वेरी हॉट ओल्डर मैन को इससे कोई फ़कने पड़ता। तुम्हें पता है कि मैं कितना हॉट हूँ, पर मैं कितना घुल हूँ यह नहीं पता। किम्हें टुम्हें पताओ किम्हें पताओ किम्हें यह खो पताओ तुम्हें अबा़ल घ्म्हें बड़ता झाल नाइस बाइसेप्स, तुम्हें कसरत करनी चाहिए, हरी भरी लड़कियां जो पसंदें तुम्हें, चलो चलो, चलो, रुक यू गए, चलो, ठीक से करो, वान, कम आन, हांडरेट, ओके, सांबू, ये तो बता, अगला प्लान क्या है, सारा प्लान बनाया जा चुका है, रेमोट दे न, हमारी पहरी टागट होगी, मेरी बहन श्वेता, मुझे नहीं पता श्वेता, अरे मुझे कैसे पता होगा, तुमने मुझे डाइपर समालने को कहा था, पेपर समालने का काम तो तुम्हारा था, पता नहीं कहां चले गए, तुम्हारे पास कोई और काम नहीं है, हमेशा घर में ही रहते हो और क्या करूं मैं यह सोच कर आया था कि शादी के बाद मैं विदेश में रहूंगा जब यहां आया तब पता चला कि मुझे यां बच्छों के डाइपर बदलने के लिए लाया है इस घर में पेंट तुम नहीं यह पेंटी है तुम तो जान बूच कर कुए में कूद गए है तुम्हारी जिंदकी तो नर्क बन चुकी है मुझे तुम पर दया आ लिए हमारी तूर्ची शिकार होगी संगीता बहुत अच्छी लग रही है नहीं बेटा स्कूल के लिए परफ अगर तुमने इन की बात सुनी तो यह देखो इन की तरह बन जाओगी ऐसा बनना है नहीं तो अब मैं तुम्हें स्टाइल दिखाते हां जी क्या है मैं दिखाओं इसे कटकर ले हां क्या अवन दिखाने है सक्या है वो खुट को समझती क्या है यह तो सा सर बत्तमीजी है मैं अभी उसे फोन करता हूं और तुरंट उससे ब्रेक अप करने के लिए बोलता हूं अपना मूबन रखो इतनी बड़ी बात भी नहीं है पर मेरे लिए वो समझती क्या है अभी वो अब मेरे परिवार की बेज़ती करें और मैं देखता रहूं कभी नहीं अब चुट करो वो लड़की हो तुम्हारे लेनी आई है मां के लिए आई है डया कर रही है हम पर और कोई लड़की होती ना तो तुम्हारी हड़ीपस रिए चर देती समझे तु मेरी बात सुनो वै स्वार्ना तरिवारी है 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 इस पर पहले आवन दिका का है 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 वह है वह है वह इतनी सारी क्यांदूस लगता है आप सेंशुरी मारने वाली है तुमने मेरे फेस पर लगा ना अब चलो खाओ लो आंटी आपके बच्चों की उम्रों दिखकर लगता है कि आपकी टिकट जल्दी कटने वाली है हाँ कॉमा के बाद आप पर फुल स्टॉप लगना जीए हाँ कहीं आप अमर होकर तो नहीं आया ना ऐसा लगता नहीं कि आप ज़्यादा दिन टिकेंगे आप अब अन्तिका ये तरीका तुम्हारा मा से बात करने का ए शांत हो जाओ ठीक ही तो कह रही है सभी कहते हैं मेरी जीवन रिका बहुत नंबी है सज बोलने के लिए हिम्मत होनी कि चाहिए इंसान में मैं इस घर से कभी नहीं जाओंगी कहीं नहीं जाओंगी यहीं रहुंदे रहे हैं यह आइडिया तो फ्लॉप हो गया तुम्हारी बत्तमीजी पर भी इन लोगों को तुम देवी नजर आ रही है हुआ हुआ है कोई बात नहीं साम मेरे पास भी कमीनेपन का सर्टिफिकेट है अब मैं इसे अपना ए सर्टिफिकेट दिखा दी हो मत करो सर शुब काम में उंगली करना अच्छी बात नहीं होती लेकिन मैंने तो भोड दिया प्लड़ी साइको फैमिली हां यू लुक वेरी सेक्सी टोड़े सवर्णा अच्छा मजाग कर रही हो मैं सेक्सी नहीं दिखती ये ड्रेस मेरे हजबन ने मेरे बादे पर गिफ्ट की थी मुझे लगा ये पकवास है पर अब अच्छी लग रही है मुझ पर अरे सिर्व अच्छी नहीं बहुत ज़दा होड लग रहे हो ये कांसा पर्फ्यूम है वही है पुरानी वाली मैंने श्वेदा को नहीं पर अच्छी नहीं वाला दिलाए था लेकिन उसने मुझे नहीं बताया देकर तो पर अच्छी बात है ज़र में साथ आई पर अच्छी नहीं देख रहे हैं जोड़ा है जाकर यू सब देख रहे हैं ओए थैंक यू अरे लेकिन पात ज्या है क्या तुमने सोड़ना को किस किया उसकी तो आलत खराब होगी होगी तुमने देखा नहीं अपने हस्बेन को बेडरू में लेकर गई उसके बाद क्या हुआ एए साल चलो ओके तुम चलो मुझे जरूरी काम है थोड़ा लेट होगा चलेगा ना तुम कहा जा रही हो अ क्या सब्सक्राइब अरे क्या सब्सक्राइब तो रास्ते में है मैं तुम्हें छोड़ देता हूं अरे किस किस इधार आना लाइफ में रोमेंस नहीं और नाम किश्रुवात में किस किशोर बोला करो जल्दी बात हूं वहां पर जल्दी चले जाओ तो सुन मुझे रोल पेपर चाहिए थोड़ा अर्जंट है रोल पेपर हो या पेपर रोल हो क्या फरक पढ़ता है काम तो जाक येकिए कर देरे सुटा की बात कर रहा था शुटा मतलब क्या चीज़ पर को पकड़ा नहीं कर चयाल कर दो सकते हो in आप एंटी शुचल और एंटी नेशनल कर रहे हो एक हफते से मैंने सुट्टा नहीं मारा कोई कोना डोड़कर सुट्टा मारने में क्या बुराई है कहीं किसी ने आपको पकड़ लिया तो क्या अच्छा लगेगा सर आप खुद सोचिए इसके अंदर जाते ही हम जन्नत की सा पर निकल जाएंगे नो सर आइविल नॉट अलॉट इस यू विल्हाव तो बीस इस इल्लेगल इंट्रूडर्स किशोर किशोर अब जाकर पंची आजाद हुआ है अब इसे उडान बादी है पर इसका क्या मतलब हुआ तूने देखा हाँ देखा मैंने अब देखा मैंने अ यह अच्छा आसन है मेडिटेशन इस सॉल्यूशन फर एवरी हैड़ेक अ एक इशूर तो यहां क्या कर रहा है चक्र गैस आप कर देंजा यह घर में इतना दुआ क्यों पहला रखा है दम घुट रहा है किशूर क्या कर रहा है हाँ आरों नो बट इट्स क्रेजी मुझे कुछ भी याद ने आ रहा मैं सब कुछ भूल गया हूं अरे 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 ओ जस्टिन टिंबर भाई तो वो क्यों रहा है भाई मुझे याद नहीं है तो पर किस बात के लिए रो रहा है जो भूल गया उसे याद कर रहा हूं तुने बहुत अच्छा किया किशूर जो इसे जला दिया सभी को जन्नत की सेर करा दी वैसे यह सैं कहां प मेरे बेटे के पीछे क्यों पड़ा रहता है मैं कुछ नहीं करूंगा सत्तिकी हमेशा जीत होती है समझी दीजी मुझे यह कहते हैं शर्म नहीं आ रही है पर वो लड़की क्या नाम उसका है अवंतिका वो लड़की स्मार्ट बनकर निकल गई और आप लोगों को जरा भी बुरा नहीं लगा वह बहुत अच्छी लड़की है बहुत अच्छी लड़की है वह सैम की दीवानी हो गई है पर उसकी दीवानी उसके परताब से मैच क्यों नहीं हो रही है उसकी बात का अपने जवाब क्यों नहीं दिया अच्छा दीदी मैं बात पूछ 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 वो सैम को लेकर चली गई पर भी आपको कभी अकेला मैसूस नहीं हुआ मैं बिस अरे उसे अपने सिर पर ऐसे ज्यादा चड़ने मत दीजे दी अगर आप ऐसा ही सहती रही ना तो वो आपके बेटे को ही आपसे छीन लेगी फिर आप क्या करेंगी तब कैसा लगे आपको कभी सोचा है इस बारे में हाँ हाँ एक किशूर जाकर गैस कर देना ऐसे क्यों खड़ा है लग रहा है जैसे कोई छेमिया अपने कस्टमर का इंतजार कर रहे हूं जाना आप मुझे कुछ याद आ रहा है राफल आ नीड तो गो टू दे लू क्या गा टैंक की खाली करने कर दो आखर मैं यहां पर आया क्यों हूं कुछ याद नहीं आ रहा है सॉरी यार यू कम-कम आ जाओ सर ठीक है मैं ही आता हूं शर्माने से कुछ नहीं होगा है मुझे मारेगा तू यह बगवान इसकी आंखे इतनी लाल क्यों है लगता है इसे जोर से लगी हुई है ब्रड डाक फेलो मुझे खुश्यार रहना पड़ेगा सॉरी सर पहले आप जाईए मैं बाद में आऊंगा सर मैंने सॉरी बोला ना सर कुछ तो बोलिया ना सर जब मैं बोलू तब मत बोलिये मेरे बात बोलिये ठीक है सर मैं तीन तक गिंती किनुए फिर आप बोलना सर ओके मैं एक नमबर करने आया मैं यहां एक नमबर करने ही तो आया हूं हाँ माईरा हालो मैंने अभी तेरा मैसेज पढ़ा तो अमिट से मिले क्यों गई है तेरा दिमाग तो चीग है आई यू क्रेजी रिलाक्स रिलाक्स किडो इस नौट एक वांट वांट वी उसके साथ है उसने मुझे बताया कि वो अभी लिस्बन में है और वो मेरे पैसे अब लेने जा रहे हूं लिसन लिसन तुम्हीं इसब करने की जरूरत नहीं है अभी क्या भी घर आजाओ अमायरा प्लीज मैं नहीं चाहती तुम उससे दुबारा मिलो अच्छा मैं बाद में बात करते हूं अब आप से निटीज नो नो लिसन अबस ऐसी फॉर्मल हेलो करोगी कले नहीं लगाओगी दिल में प्यार बचाने शायद लेकिन यार तो आज भी हूना तेरा कम अमिद अरे कम ना बाबा अमिद अमिद गाइस कुद यू प्लीज शो शो मैं प्लीज प्लीज गोएड अमिद मेरे पैसे दो मुझे जाना है बैठो ना यार इतने सालों बाद मिले हैं दो चार पातें तो कर लें तुम्हारे पैसे हैं दे दूंगा मैं बदल गया हूं यार हालो नहीं मैं ंफान के भिश्बोन किया है तुम्हें नहीं पता वो क्या कर सकता है यह पता है उसने उसके साथ क्या किया था अमित I don't want to talk about the past see तुम जरा भी नहीं बदली अमित इतने सालों बात हम मिल रहे हैं लेकिन तुम जब से आयो तब से ही साला फोन बज़े ही जा रहा है अमित गिमी माइ फोन अरे चिल यह है नहीं दूँगा फोन ही तो है अधिन नाव लेट्स हाव अमित डिडिकुलस गिमी माइ फोन मैं तुम से बात करे रहे हूं मेरा फोन दो ऑमित अपने एक्स गर्फेंट से मिलने ना था सुचा बिना के सी इसितरबंस के बातचीत करेंगे कि वे थे रुटिस जी और युट पती ड रहा रहा लुटिस प्रोकाई उडिम जी पती रहा और और को इंहलनलत करुफ Walu don't stop... विक वस्टोर सिर्ट नियू अढु को भी में निड nuo鰍ान अभी मैं पूढ भी intelig आप एनृ जाओ पूच थास, जा बढू अभी मैं पूच मैं उत्डश है आप भी यहा ना तास झाल झाल प्रॉब दोगल दो, कि आरा कर।ो आर कि एड़ी है, तो पुद जए पाल झाल कि अछिए झाल मैंनुफ यहका है, से प्रुछा स्टा आपके लिए तर्वास इसे तकरागी, चलो गाँ चलो आपके लोगा, साम साम, साम साम, साम, साम साम तो ये है तेरा संभा शेवरा, अरे बापरे, अरे मैंने तो सुचा था कोई जवान लॉंडा होगा, ये तो आदा बुढ़ा निकला रहे साम, प्लीस प्लीस रहनेदो साम मारो से नहीं, साम, रहने तो मारो इस कमीनेगो साम, प्लीस मारो इस कमीने को बढई अरो यह रगो, तुम्हारे पास तुम्हे तुम्हे दरी मडी पेवकूफु। अगर कोई तुम्हे दुबारा मारे, तुम्हे उसकास सिर्प परदेना, जया फिर मुझ्स्या कैना? मैं तुम्हेरे साथू। किचा आञी कोई ऐसा कर भी कैसे सकता एक उसकी हिम्मत कैसे होई तुम्हें हिम्मदी लड़की हो वैसे तुम्हें इतनी बड़ी-बड़ी आफ देना और सफाल हो इंट होग यहता हिन्does को ओ सत आ आ Top लाला ला ये है क्या मुझे को क्या ये हो रहा तू क्यों अपनों लागे आखों में सज रहा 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 वासम धरकनों में बज़े पीठी सरका जी करें तुझको यो ही देखू जाना देते ना एक पल भी वासम साथ संसंग रहे हम हर दम और धम जाए बस ये आला है प्यार यार कुछ है ये मैं ना जानू है जानू है जानू ये कैसा है प्यार जो धर अपने नगा है दिर दे तुझ साथिया साथिया जो चाहे चन नगू तेरे संसंग चाहे क्यों रम नमन तेरे रंग जो लगता है तेरे बातों से अपना पन जो यकी कर रहा तुम पे ये मन संग तेरे जिंदगी रगे मदुरं है अगर पाव तो ये रहे कायम मीठे से पानी का तुम जर्णा हो और तुम प्या से भी हो के रहा हो जीवन की राओ तुम हम संग पन जो चाहो यही मतिया तुम शहजादा और मन शहजादी दिल से दिल का नंधान ये सच मरी यारा ये तुम भी यारे मुझा तुम जर्णा तुम जर्णा हो यारा लालालाले ये क्या आखो में जज रहाने ये मुझा है प्कंप इस ब्यूटिफुल आउट है येस वेरी मच मुझे कुछ कहना है मैं कुछ सालों से नहीं नहीं परफियूम बना रहा हूं पर मेरे क्लाइंट्स हैं कि हमेशा रिजेक्ट कर देते पर इस बार मैंने जो परफियूम बनाया है उन्हें वह बत पसंद है तुम देखोगी हुआ तुमारी मेक कैसा लगा हुआ पर रहा हुआ कल हमारा एग्रीमेंट खत्म होने वाला है आज तुम्हें सभी से जगड़ा करके सब खत्म करना है फिर तुम कहीं भी जा सकती हो क्या हुआ बोस आपने यहां पर बुलाया मैं अब अकेले नहीं रहना चाहता यह आपको मुझसे नहीं किसी और से कहना चाहिए बॉस अवन्तिका है ना मुझे नहीं पता है बॉस कि आपको ऐसास हुआ है या नहीं यू आर इन लव आप उसे कहते क्यों नहीं बॉस यह तो क्या कह रहा है मेरी उम्र देख और अवन्तिका की उम्र देख आपको और लड़कियों के साथ तो कोई प्रॉबलम नहीं है बॉस तो फिर अब क्या प्रॉबलम हो गई? तू समझा नहीं ये लड़की उन लड़कियों से अलग है वो सब आने जाने वाली थी मैं उन लड़कियों के लिए कभी सीरियस नहीं हुआ पर ये लड़की सबसे अलग है मैं यही सोचता था कि मैं हमेशा अकेला ही रहूँगा पर जब से अवंतिका मेरी जिंदगी में आई है उसकी हसी, उसका बोलना, उसका खुसा मैं अवंतिका को कभी भोल नहीं पाऊंगा मैं जानता हूँ मैं उससे कुछ नहीं कह पाऊंगा मुझे डर है माने एक बार मुझसे कहा था कि हर चीज़ का एक सही वक्त और सही उम्र होती है बिटा पर उस वक्त मैं नहीं समझा कि जिन्दगी के सही माइने क्या होते है ये बहुत खुबसूरत है पर अब जाके मुझे हैसास हुआ कि बहुत देर हो चुकी है अगर आप मैं अवंतिका से अपने दिल की बात कहूँ ये एक खुदगर्जी होगी कैसी खुदगर्जी बोस आपको लगता कि उम्र बीच में आ रही है कभी आपने उससे पूछा क्या एक बार वो नादानी में गलती कर चुकी है मैंने चाहता कि ये गलती उससे दुबारा हो अवंतिका के लिए ही अच्छा होगा कि मैं उससे दूर चला जाओ क्योंकि अब कुछ बुरा हुआ तो वो बर्दाश्ट नहीं कर पाएगी देदी आपके बेटे को तो अपने और पराय से कोई मतलब नहीं है पर आप हमेशा अपनों के लिए ही जीती आई है मुझे अब सिर्फ इसी बात का डर है वैसे कुछ भी हो पर मैं हमेशा आपके साथ ही हूँ ए ऐसी बाते क्यों कर रहा है जब भी बुलाओंगी तुझे दोड़ कर आना पड़ेगा देदी का ख्याल रखना नमस्ते मामा अब मैं चलता हूँ वो चल दिया जाएगा अवंतिका जैसी बात हुई थी तुवारा फाइनल चेक रेड़ी है काम पूरा हो तो यह मिल जाएगा गुड डून वरे आज सारा खेल खत्म हो जाएगा अरे अवंतिका खाना अच्छा बना है अवंतिका को आने दो हालो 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 मां आपको कुछ चाहिए मां को गोभी के पराढ़े तुम? अवंतिका को दो बेटा अवंतिका गोभी के पराढ़े? क्या हुआ? अवंतिका अवंतिका नहीं चाहिए खालो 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 क्या लगा रखा है हां? हर रोज बस यही खाते हो क्या? एक ही चीज हर रोज बात यह है सैम के पापा को गोभी के पराढ़े बहुत पसंद थे वो हर संड़े गोभी के पराढ़े ही खाते थे उनके जाने के बाद हम उनकी यात में हर संड़े गोभी के पराढ़े ही बनाया करते हैं किसी हॉरर फिर्म की कहानी लग रही है यह वो तो मर चुके हैं आप हमें क्यों टोचर कर रही हो? मुझे लगता है अपने दिन रात उन्हें यही एक चीज खिला-खिला कर मार डाला और अब मुझे भी मारना चाहते हो Stupid people, bloody sentiments मुझे लगता है इनके मरने के बाद यही टॉचर हम सब की साथ भी होगा What the hell तुम्हें कुछ कहना है बताओ मुझे तुम्हारी परवरिश में मैंने कहां गल्दी कर दी बताओ मुझे तुमने मुझे जाने दा बेटा मुझे पता है तुम इससे नाराज हो पर हमने तुम्हारे साथ क्या खलत किया मैं तुमें इस परिवार का हिस्सा मानती हूँ हम तुम दोनों से बहुत प्यार करते हैं हम हमेशा तुम्हारे भले की ही सोचते रहते हैं चाहते हैं कि तुम दोनों हमेशा खुश रहो बोलो कहां गल्दी हो गई हमसे तुम दोनों हमसे नफरत करते हो ना तुम सही हो, मैं ज्यादा दिलों की मेहमान नहीं हूँ बस जाने से पहले तुम दोनों को खुश देखना चाहती हो पर मैं पर अब मेरे अंदर इतनी शक्ती नहीं है मिटा जाओ यहां से फर्क नहीं पड़ता तुम दोनों ने क्या सोचा पर जहां भी रहो खुश रहना अवन दिखा अवन दिखा बोलो यही फाइनल पेइमेंट थी ना किस तरह के इंसान हो तुम तुम्हारे अंदर फिलिक्स नहीं है इस सबके बाद भी मा से शादी की बात तक नहीं की वो तो सिर्फ इतना चाहती है कि हम दुनों खुश रहे जानते हो सचा कौन है तुम्हारी मा अगर तुम्हें शादी नहीं करनी है तो जाकर उनसे कह दो उनके सामने सच बोल दो और सब खत्म कर दो पर मैं उनके जजबातों के साथ इस तरह नहीं खेल सकती सैम आखिर तुम्हें एमोशन से इतना डर क्यों लगता है जानते हो इस दुनिया में लाखों ऐसे लोग होंगे जिनका अपना कोई नहीं होता है और एक तूम हो जिसके पास अपनी फैमिली है जो तुमसे इतना प्यार करती है पर तुम्हें उससे कुई मतलब नहीं मुझे तुमसे कुछ कहना है साम आइम होपलिसली इन लव विद यू पर अगर तुम अपने मा की प्यार को ही नहीं समझ पाए हो फिर मेरे प्यार को क्या सभगे तुम्हें कॉंट्राक की पड़ी है ना कॉंट्राक करना है ना हम गिव गिमी अमानी के में दा मानी नाव नाव अपनी मा के आज़ों की तुम्हें कदर नहीं है ना एक दिन आएगा जब तुम पचता होगे पर तुम्हारे साथ कोई नहीं होगा टाक्सी बज़ होगे तुम्हें था तुम्हें नहीं होगे पर तुम्हें ठीज़िब नहीं होगे झाल क्या हो और नहीं सोड़ना मैं और अवंतिका कभी प्यार नहीं करते थे उसने मेरे ही कहने पर प्यार की एक्टिंग की और शादी के दिन भाग गई और अगर सच कहूं तो उसके ऐसे बर्दाव का कारण मैं ही हूँ पाप किया मैंने अवंतिका यहां से रोते वें चली गई वह आप लोगों से नजरे भी नहीं मिला पा रही थी जहां वो कुछी दिनों में आप सब को समझ गई थी मैं इतने सालों तक आपको नहीं समझ पहें मैं शादी कैसे करता मैं तो आप सब को दुख मोचाना चाहता था क्योंकि तब तक मुझे किसी भी लड़की से जरा सब ही प्यार नहीं हुआ था पर उसके मुझ से दूर जाने से मुझे हैसास हुआ कि मैं आप सब लोगों के बगएर नहीं जी पाऊंगा मैं यही कहना चाहता था मेरे जैसा परिवार किस्मत वालों को ही मिलता है मैं तो हब सब की माफी का हकदार भी नहीं हूँ पर अवंदिका को माफ कर देना मैं यहीं हूँ पर अवंदिका को मैं यहीं हूँ पर अवंदिका को मैं यहीं हूँ को को कुछ नहीं होगा कि आप हमेशा ऐसी रहो है मैं हर दिन इप्राज्ञ करने यह भी अे उसे वापस लेकर रहर जो हुँ जाज़ ना मैंने सब सुन लिया है कोई नहीं स्कीम मत बनाना तो तुम्हें मुझे से प्यार हो गया तुमने कभी ये नहीं सोचा कि मैं क्या चाहती हूँ तुमने बस फैसला ले लिया जवाब दो पाँ छी झावं वगभाई रवंत का ये. ये सच्छाЖा हिस्छा कि मैंट अब तुम दोनों शादी करोगे या यह दी नाटक है आजाओ माहा तुमने आओ ना कहां जा रहे हैं तुम मुझे कहां नहीं जा रहे हैं जड़ा रुखो तो सांभू मैंसे निका रहे हैं मुझे सांभू कहा ना तो जान से मार दूँगा ओके यह लो इस उमर में मेरी शादी की बात चल रहे हैं वो वो I mean you come up and you can run your fingers on him and that time you notice him so from where you notice him kya I'm telling you after completing speaking you come to this position samjhe अरे क्या कर रहे है यार है बगवान है बगवान कितना लोड़े हो यार क्या कर रहे है यार क्या कर रहे है क्या कर रहे है क्या कर रहे है सुमा उमा नहीं उपमा नहीं इतना मुश्किल है क्या बोलना अरे नहीं नहीं इस माइ फ्रेंड वो मुझे शरी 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 वन मूँ बॉस बात एक्चुली ऐसी है कि वो मैं अभी भी तो वर्जीन है ना यह हसने लगा वर्जीन कहा तो यह हसने लगा अहना हस रहे हो ना मैंने कुछ नहीं कर रहे है उस तरफ अगर आप दिखोगे तो चला जा हम दोनों कुछ लेखा मुझे बात करनी है बोश चलिए चलिए बोश चलिए मैंने प्रीज मैंने प्रीज यहां अपने मारा क्या हो गया इसे? बस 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 हो गया बहुत हो गया अरे पूछो तो सही पूछो इसे इसकी खुषबत अला कर दो अज़त कि इसकी तो यह बाली ही नहीं लगा गया क्या कर रहे हैं यहां पर अरे मैं क्या कहा रहा हूं मैं आपको वह तो बोल रहा हूं अच्छ यह एक बड़ और ठीक जोर से तो नहीं मारा नहीं है करते हैं चलिए ओके हां दादी अर्षी कि अर्षी कि अर्षी है तरीडे अर्षी कि यह तरीजी है अर्षी कर्के यह एक तर Money, Joining,apon 2,1 ब entrepreneurship अरे यार